Hello friends, very good morning, स्वागत आपका होम TIUITION चैनल पे। दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं रीजनिंग के हमारे प्रैक्टिस सेट के अगले नंबर में, जो कि चार नंबर है। ठीक है दोस्तों, अगर आप रीजनिंग को पढ़ भी नहीं रहे हैं, बिल्कुल नहीं पढ़ रहे हैं, तो भी आपके लिए सेट है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। केवल आप प्रैक्टिस कर जाइए, अट्ठाईस से तीस मिनट की वीडियो होती है, क्योंकि हम आपको समझाते हैं, पच्चीस क्वेश्चन कर रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है दोस्तों। और यहाँ से आपकी मैच्योरिटी ही बढ़ रही दोस्तों। ठीक है, डेली आप रीजनिंग को प्रैक्टिस भी कर रहे हैं और आपको थोड़ी सी मैच्योरिटी भी हम आपको यहाँ पे दे पा रहे हैं, जो एक्सप्लेनेशन करते हैं उससे आपकी मैच्योरिटी बढ़ती है दोस्तों। ठीक है, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। अगर आप रीजनिंग नहीं पढ़ रहे हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, डेली आके इस सेट को लगा लीजिए सुबह आठ बजे। ठीक है, और उसके बाद पूरे दिन आपको रीजनिंग पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेते हैं पहला सवाल। कह रहा है कि दिए गए अनुक्रम है उसमें आपको अगला नंबर क्या आएगा ये आपको बताना है। तो सीरीज दे रखी है एम एन पी, ठीक है, फिर है एस टी वी, फिर है वाई जेड बी, और अगली सीरीज आपसे पूछी है दोस्तों। तो अगर हम यहां पे पहले लेटर को देखें, ये तेरह है, ये नाइनटीन है और ये ट्वेंटी फाइव है, तो मैं कह सकता हूं तेरह से उन्नीस हुआ प्लस छह हुआ होगा, फिर उन्नीस से पच्चीस हुआ फिर से प्लस छह है, तो भाई पच्चीस से फिर से प्लस छह करेंगे तो पच्चीस और छह इकतीस। अब आप कहेंगे सर इकतीसवां लेटर कौन सा होगा? तो दोस्तों आप सभी जानते हैं इकतीस तो लेटर होते नहीं है, लेटर कितने होते हैं छब्बीस, तो छब्बीस से कितना आगे जाना पड़ेगा, पांच आगे जाना पड़ेगा, तो पांच स्थान पे लेटर कौन सा आएगा, ई आएगा। तो पहला लेटर ई आएगा। अब ऑप्शन को ऑब्जर्व करें तो केवल ऑप्शन सी ऐसा दे रखा है जिसमें पहला लेटर ई आएगा, तो यही आपका आंसर आ जाएगा। अब एक बात बताओ, यहां से जो मॉक टेस्ट हम अटेम्प्ट कर रहे हैं ना, यहां से आपको सवाल को अप्रोच जो करने की अप्रोच है वो भी यहां से आपको मिल रही है। आपको ये पूरा सवाल सोल्व ही नहीं करना है कि भाई दूसरे नंबर पे क्या आएगा, तीसरे नंबर पे क्या आएगा, पहला लेटर चेक कीजिए। आपने देखा प्लस छह, प्लस छह से आगे बढ़ रहा है तो पहला लेटर ई आएगा। अब हम ऑप्शन पे नजर डालते हैं, ऑप्शन ए बी और डी में तो पहला लेटर ई है ही नहीं, तो केवल ऑप्शन सी आपका आंसर आ जाएगा, बाकी इसको सोल्व करने की भी आवश्यकता नहीं है। यानी इस सवाल को सोल्व करने में जब आप एग्जाम में इस प्रकार का सवाल आएगा तो मात्र दो सेकंड का आपको टाइम लगेगा। ठीक है, अगला सवाल देखिए। अगला सवाल कथन और निष्कर्ष का है, सिलोजिज्म का क्वेश्चन है। कह रहा है कि सभी रेडियो बिजली के समान है। तो हम यहां पे लिख लेते हैं भाई जितने भी रेडियो हैं वो सारे के सारे क्या हैं, बिजली का सामान है। तो यहां पे मैं बिजली लिख लेता हूं। आगे क्या कह रहा है, सभी टेबल लैंप हैं वो भी बिजली के सामान है। तो थोड़ा सा यहां पे रेडियो के डायग्राम को थोड़ा सा छोटा करेंगे, ठीक है। तो सभी रेडियो क्या है, सभी रेडियो क्या है, बिजली का सामान है। और आगे कह रहा है भाई जितने भी टेबल लैंप हैं वो भी बिजली का सामान है। अब यही डायग्राम कोई बच्चा ऐसे भी बना रहा होगा कि ये सर बिजली का सामान है, सॉरी बिजली, ठीक है, ये हमने देखा भी जितने भी रेडियो हैं वो सारे के सारे क्या है, बिजली का सामान है, और ये टेबल लैंप है, ये भी बिजली का सामान है। तो हम यहाँ पे अगर ऑब्जर्व करें तो सारे के सारे रेडियो बिजली का सामान है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जितने भी टेबल लैंप हैं वो भी सारे बिजली का सामान है। दोनों डायग्राम से ये बात है वो सिद्ध हो रही है, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये तो स्टेटमेंट में दे रखा है। स्टेटमेंट में कहीं भी क्लियर नहीं है कि रेडियो और टेबल लैंप के बीच में क्या संबंध है। तो अगर यहाँ पे अगर आप कोई बच्चा ये डायग्राम बनाता है तो रेडियो और टेबल लैंप के बीच में कोई भी संबंध यहाँ पे नजर नहीं आता है। और अगर कोई बच्चा ये डायग्राम बनाता है, क्योंकि पॉसिबल तो दोनों ही डायग्राम है, तो यहाँ पे देखें तो रेडियो और टेबल में सम का रिलेशन यहाँ पे नजर आता है दोस्तों। ऐसा ऑब्जेक्ट, ऐसे ऑब्जेक्ट जिनके बारे में स्टेटमेंट में कुछ भी क्लियर ना हो, तो ऐसे ऑब्जेक्ट हमेशा ही आइदर और के केस में आते हैं। किसमें आते हैं दोस्तों? आइदर और के केस में। या तो उनके बीच में संबंध होगा, अगर होगा तो सम का होगा, ऑल का भी नहीं होगा, या फिर उनके बीच में कुछ भी रिलेशन नहीं होगा। अब याद रखेंगे, ऐसे ऑब्जेक्ट जिनके बीच में आइदर और का रिलेशन होता है उनके बारे में अकेला निष्कर्ष चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो गलत होता है। हाँ, एक बार दे रखा है कि कुछ जैसे मान लीजिए यहाँ पे कंक्लूजन होता नंबर एक कि कहता भाई कुछ रेडियो, कुछ रेडियो टेबल लैंप है, ऐसा होता। और एक बार होता नंबर दो निष्कर्ष होता कि कोई रेडियो टेबल लैंप नहीं है। तो हम देख पा रहे हैं एक बार सम की बात कर रहा है, एक बार कह रहा है कि कोई नहीं है। आपको पता है कि टेबल और रेडियो में दो में से एक रिलेशन बन सकता है, या तो कुछ रेडियो टेबल लैंप हो सकते हैं या कोई भी रेडियो टेबल लैंप नहीं हो सकता, यानी दो में से एक चीज हो सकती है। अब यहाँ पे दोनों ही बातें की गई हैं, तो यहाँ पे हम क्या लगाते हैं दोस्तों, आइदर और लगाते हैं। आइदर और का मतलब है कि या तो ये निष्कर्ष सही है या फिर ये निष्कर्ष सही है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जैसे मान लीजिए केवल एक निष्कर्ष ये होता कि कुछ रेडियो टेबल हैं, तो आपको पता है कुछ रेडियो टेबल हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते, तो ऐसे में निष्कर्ष क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अगर इसकी जगह नेगेटिव होता कि कोई रेडियो टेबल नहीं है, अकेला होता, तो वो भी क्या होता, गलत होता। इतनी बात मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, ठीक है। अब निष्कर्ष देखिए, कह रहा है कि कुछ रेडियो टेबल लैंप हैं और दूसरा कह रहा है कि कुछ टेबल लैंप रेडियो हैं। तो बात वही है, घुमा फिरा कर एक बार करें कि कुछ रेडियो टेबल लैंप है। आपको पता है कुछ रेडियो टेबल लैंप हो भी सकते और नहीं भी हो सकते, तो निष्कर्ष एक यहाँ पे क्या होगा, गलत होगा। दूसरे में विपरीत बात कर रहा है, कह रहा है कि कुछ टेबल लैंप रेड, रेडियो है, तो ये बात भी यहाँ पे क्या है, गलत है, क्योंकि जो चीज हम देख पा रहे हैं टेबल लैंप और रेडियो के बीच में वही संबंध है कि हो सकता है कि कुछ टेबल लैंप रेडियो हो या हो सकता है कि कोई भी टेबल लैंप रेडियो ना हो। तो ऐसे में यहाँ पे दोनों ही निष्कर्ष क्या होंगे, गलत होंगे। तो ऑप्शन सी इस सवाल का क्या होगा, आंसर होगा। उम्मीद है जो छोटा सा कंसेप्ट मैं देने की आपको कोशिश कर रहा था वो आपको समझ में आया होगा। आइदर और के केस में अकेला निष्कर्ष हमेशा गलत होता है, ठीक है, याद रखेंगे, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो। अगला सवाल देखिए, आकृति दे रखी है और उसका आपको मिरर इमेज आपको बताना है। सिंपल मिरर है तो सिंपल मिरर में दोस्तों केवल राइट और लेफ्ट चेंज होता है, टॉप और बॉटम सेम रहता है। जैसे हम नाई की दुकान में जाते हैं तो हम क्या देख पाते हैं, जब आप डेली अपने आप को शीशे में देखते हैं, आईने में देखते हैं, तो क्या चेंज करते हैं उसमें आप देखते हैं कि ये जो मेरा लेफ्ट हैंड है, अगर मैं इसको शीशे में नजर आए देखेंगे तो ये मेरे को राइट नजर आएगा, और जो मेरा राइट है उसमें उसका लेफ्ट नजर आता है, जबकि टॉप और बॉटम क्या रहता है, सेम रहता है। वाटर इमेज में टॉप बॉटम अपोजिट हो जाता है, राइट लेफ्ट सेम रहता है। तो राइट और लेफ्ट के कंसेप्ट इस सवाल को सोल्व कर देंगे। तो यहां पे देखें, आ, सबसे पहली चीज तो यह है कि आप देखिए यहां पे चारों ऑप्शन ऐसे नजर आ रहे हैं कि सेम टू सेम रहेगा, लेकिन दोस्तों एक चीज यहां पे गौर करेंगे आप, ये जो मछली बना रखी है इस प्रकार से, ठीक है, यही बना रखी है ना। अब यहां पे ऑब्जर्व कीजिए, ये जो लाइनें हैं अंदर की ओर हैं, यानी राइट की ओर जा रही हैं। जब इसका मिरर इमेज बनेगा तो ये लेफ्ट की ओर जाएंगी। अच्छा, यहां पे तीन लाइनें हैं राइट की ओर झुकी हुई हैं तो ये लेफ्ट की ओर झुकी होंगी। पहले से तो ये ऑब्जर्व कर लीजिए, ठीक है। तो ऑप्शन ए, केवल ऑप्शन ए में ये लाइनें लेफ्ट की ओर झुकी हैं तो केवल ए ही आपका आंसर हो जाएगा। बात आगे समझ में, बाकी तीनों ही गलत दे रखे हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए इस सवाल का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, कोडिंग डिकोडिंग का सवाल है। कह रहा है कि किसी सांकेतिक भाषा में ए बी सी डी को लिखा हुआ है N O P Q, N O P Q, और आपसे पूछा है उसी सांकेतिक भाषा में टी यू वी डब्ल्यू को क्या लिखा जाएगा। तो हम जानते हैं ए आता है एक नंबर पे दो तीन चार, यहां पे देखें चौदह पंद्रह सोलह और सत्रह। तो ये एक से चौदह हुआ है, कितना प्लस है दोस्तों, तेरह। ये दो से पंद्रह हुआ, ये भी प्लस तेरह है दोस्तों। तीन से सोलह ये भी तेरह प्लस है और ये भी थर्टीन प्लस है, यानी हर लेटर में तेरह तेरह का एडिशन यहां पे किया गया है। तो यहां भी तेरह का एडिशन करेंगे दोस्तों, हर लेटर में तेरह तेरह प्लस यहां पे कर देंगे दोस्तों। तो बीस और तेरह कितने होते हैं दोस्तों, तैतीस होते हैं।
आपको पता है लेटर तो 26 होते हैं, वही सेम चीज, 33 में से 26 घटा दीजिए, कितना बचेगा? 7, और सातवें स्थान पर लेटर कौन सा आता है? जी, यानी पहला लेटर जी आएगा। ऑप्शन को ऑब्जर्व कीजिए, ऑप्शन सी और डी यहां से एलिमिनेट हो गए, ठीक है, पहला लेटर जी आएगा। अब देखिए दूसरा लेटर, जैसे ही आप दूसरा लेटर यहां पे फाइंड आउट करेंगे, या तो ऑप्शन ए आपका आंसर होगा या फिर ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। तो भाई 21 और 13 34 होते हैं, और 26 में कितना जोड़ें कि 34 आ जाएगा? आप कहेंगे सर 8, तो आठवें स्थान पर लेटर कौन सा आता है? एच। तो पहले दो लेटर होंगे जी एच, और केवल ऑप्शन ए में ऐसा दिया गया है, तो ऑप्शन ए इस सवाल का क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। ठीक है, इतना आपको करना है, अप्रोच ये रहनी चाहिए। अगला सवाल देखिए, ये भी कोडिंग डिकोडिंग का है। कह रहा है कि किसी सांकेतिक भाषा में राम है, उसको 914 लिखा हुआ है। अच्छा जी, उसी सांकेतिक भाषा में सीता आपसे पूछे कि सीता को हम क्या लिखेंगे, तो जरा बताइए, और वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए, और अगर आपने चैनल को SBSCRIBE नहीं किया तो SBSCRIBE जरूर करें दोस्तों, इस प्रकार की वीडियोज को डेली पाने के लिए। बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि वीडियो का नोटिस आपको मिल जाए। ठीक है, क्योंकि यहां पे इस चैनल पे अगर कोई भी वीडियो अपलोड होती है वो इंफॉर्मेटिव होती है, मोटिवेटेड होती है और ज्ञान से भरी हुई होती है दोस्तों। ठीक है, तो यहां पे एरो गैरो चीज नहीं पढ़ाई जाती, पढ़ाई से संबंधित बात होती है। ठीक है, अब राम को 914 कैसे लिखा गया होगा? तो आप सभी जानते हैं आर की पोजीशन होती है 18, ए की पोजीशन होती है 1 और एम की पोजीशन होती है 13। अब आपको लॉजिक क्लियर नजर आ रहा है कि जो अंकों, जो डिजिट है ना, जिस लेटर की प्लेस वैल्यू के डिजिट है उनको ही आपस में जोड़ दिया गया, यानी डबल डिजिट को जोड़कर सिंगल बनाया गया है। अगर कोई लेटर ऐसा है जिसकी पोजीशन ऑलरेडी सिंगल डिजिट में आती है तो उसको सिंगल ही रहने दिया, ऐसा लेटर जिसकी पोजीशन डबल में आती है, डबल डिजिट में, उसको जोड़ के सिंगल बनाया गया। तो यहां पे 8 और 9, 1 को जोड़ के कितना हुआ दोस्तों? 9। ये एक ऑलरेडी सिंगल है, इसको सिंगल रहने दिया। ये 3 और 1 कितना हो जाता है? 4। आगे बात समझ में। तो यहां पे ऐसा आता है 19, 9, 20 और 1। तो देखिए अब 19 को जोड़ेंगे तो 9 और 1 10 आएगा। अब ये 10 फिर से डबल डिजिट में है तो यहां पे 10 नहीं लिखेंगे। क्या ऑप्शन में 10 है? 10 है, केवल एक बार ही चेंज किया गया है दोस्तों। ठीक है, तो यहां पे एक बार ही जोड़ा गया है, नहीं तो यहां पे आंसर ये भी बन सकता था 1 9 2 1, 4 अंकों में ये हो सकता था। ऐसा तो कोई ऑप्शन है नहीं। ठीक है, तो हमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग भी चलना पड़ेगा, केवल एक बार जोड़ा गया इसमें। तो 19 को जोड़ा भाई 9 और 1 10, तो पहला लेटर 10 आएगा, दूसरा ऑलरेडी सिंगल, इसको सिंगल रहने दिया। अब ये तीसरा देखिए डबल में है तो इसको एक बार जोड़ा तो 2 में 0 जोड़ेंगे तो आ जाएगा, तीसरा ऑलरेडी में है तो 10 921, यानी ऑप्शन बी सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, सवाल का आंसर यहाँ पे 19 21 भी हो सकता था, ऑप्शन में होता तो वो भी टिक कर सकते थे। एक ही ऑप्शन मिलेगा, या तो दस नौ सौ इक्कीस या उन्नीस इक्कीस, ठीक है। अगला सवाल देखिए, कह रहा है कि किसी देखो कोडिंग डिकोडिंग के तीन सवाल ले रखे हैं। कह रहा है कि किसी सांकेतिक भाषा में लोनार को लिखा हुआ है बारह इक्कीस चौदह एक अठारह। अब आप समझ गए होंगे क्या है ये, ठीक है, कुछ भी नहीं है। आपसे पूछा क्या है, start, S T A R T. आप सभी जानते हैं प्रत्येक लेटर की जो पोजीशन है वो आगे लिखी हुई है। एल आता है बारह नंबर पे, बारह लिख दिया। यू आता है इक्कीस नंबर पे, इक्कीस लिख दिया। एन आता है चौदह नंबर पे, चौदह लिख दिया। ए आता है एक नंबर पे, एक लिख दिया। आर अठारह पे तो अठारह लिख दिया। अब बताओ कुछ है इस सवाल में? कुछ नहीं है। एस आता है उन्नीस पे, टी आता है बीस पे, तो पहले उन्नीस बीस देख लीजिए कौन से ऑप्शन में है। केवल ऑप्शन सी में दे रखा है तो यही आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए, कह रहा है कि निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखिए। शब्द है fabric, face, failure of faculty. तो पहले दो लेटरों पे अगर गौर किया जाए तो हर लेटर में एफ ए एफ ए है, ठीक है। तो हम तीसरे लेटर पे गौर करते हैं तो बी सी एल सी। तो आप मुझे बताइए पहले बी आएगा या पहले सी आएगा? तो आप कहेंगे सर पहले बी आएगा। तो बी वाला लेटर कौन सा है? पहला, यानी सबसे पहले अरेंजमेंट होगा नंबर एक। अच्छा जी, अब आएगा सी वाला। तो सी वाले दो हैं, एक फेस है दूसरा फैकल्टी है। तो एफ ए सी, उसमें भी एफ ए सी, तो पहले ई आएगा पहले यू आएगा, तो पहले ई आएगा यानी नंबर दो, एक के बाद आएगा नंबर दो, फिर आएगा नंबर चार और फिर नंबर आ जाएगा तीन। तो ये इसका क्रम बनेगा एक दो चार तीन, एक दो चार तीन। ऑप्शन डी सवाल का आंसर हो जाएगा। बताइए कुछ है? अगला सवाल भी यही कर लेते हैं। कह रहा है कि दी गई उत्तर आकृतियों में से उस उत्तर आकृति को चुनिए जिसमें प्रश्न आकृति निहित है। तो आप ये देखिए, क्या एक आपका ऑप्शन ए आंसर हो सकता है? बिल्कुल नहीं। क्या ऑप्शन डी आंसर हो सकता है? नहीं। अब बचता है ऑप्शन सी और ऑप्शन डी, बी। तो ऑप्शन सी में जो सीधी लाइन है क्या वो है? ये जो आकृति आपको इस प्रकार से नजर आ रही है, क्या ये ऑप्शन सी में नजर आती है कहीं भी? नहीं है, तो केवल ऑप्शन बी में है। और ये कहां छिपी हुई दोस्तों? जो अंदर इस प्रकार की आकृति बनी हुई है, इसमें जो छुपी हुई है, ठीक है। तो ऑप्शन बी इस सवाल का, देखो ये आकृति छुपी हुई है, ये वाली, यही तो है, ये ये वाली, ये बीच से गुजर रहा है तो यही तो है। तो ऑप्शन बी सवाल का क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अगला सवाल देखिए, मिरर इमेज की बात की गई है और मिरर इमेज में अगर हम ध्यान से देखें यहां पे तो इस आकृति में कुछ भी नहीं है दोस्तों, कुछ भी नहीं है, ठीक है। ये इस प्रकार की आकृति है, मैं बना क्यों रहा हूं, केवल आपको कंसेप्ट देना चाहता हूं ताकि इस प्रकार का जब भी आपको सवाल बने तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। अब इस लाइन को आप गौर से देखिए, ये जो लाइन दे रखी है ना, बस आप इस पर गौर कीजिए। एक सिंगल लाइन है की है तो आप इसको मिरर इमेज में देखेंगे तो पहले ये अंदर की तरफ आएगी, ये इस प्रकार से बनेगी। मैं थोड़ा सा बना देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। इस प्रकार से बनेगी जो लेफ्ट में है। अब ये जो लाइन है ना यहां पे, तो ये छोटी लाइन यहां और ये बड़ी ऐसे आएगी। अब केवल यही देख लीजिए आप। और दूसरा ये जो ऊपर है ना, ये टॉप है, ये टॉप बॉटम तो चेंज ही नहीं होता मिरर इमेज में, ये तो वाटर इमेज में होता है, तो ये टॉप पर ही रहेगा। ऑप्शन ए या डी आपका आंसर होना चाहिए, लेकिन ऑप्शन डी में क्या ये लाइनें राइट की ओर है? नहीं है, तो केवल एक आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है। ऑप्शन ए इस सवाल का आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 देखिए, नीचे दिए गए प्रश्न आकृति में दिखाए गए अनुसार कागज को मोड़कर खोलने पर कौन सी आकृति जैसा दिखाई देगा। तो यहां पे सेल पहले क्या था, वर्गाकार कागज था। इस वर्गाकार कागज को बीच से ऐसे मोड़ दिया गया तो ये ऐसा नजर आएगा जब आप मोड़ देंगे। अब मोड़ने के बाद क्या हुआ, इसको फिर से अंदर की ओर मोड़ दिया वापस, तो आप जानते हैं ये ऐसे फोल्ड हो जाएगा। अब यहां पे आगे कट ये कैसे दे रखी है भाई, इस कागज को जो इस यहां से फोल्ड करने के बाद ऐसा बनेगा ना, तो इस कागज को काटा गया है इस राउंड में ऐसे, ये ऐसे काटा गया है दोस्तों, ठीक है, यहां से कट गया है ये, ये ऐसे काटा गया। अब आप इसको ओपन करेंगे तो ऊपर की ओर ओपन होगा ये ऐसे, ठीक है। अब ये जितना देखो, जब भी पेपर फोल्डिंग और कटिंग में हम जब पढ़ाते हैं, पेपर फोल्डिंग कटिंग का जो टॉपिक आता है उसमें हम मिरर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो जब नीचे से ऊपर की ओर ओपन करेंगे तो यहां पे वाटर इमेज का कंसेप्ट लगता है दोस्तों। वाटर इमेज में क्या होता है, राइट और लेफ्ट सेम रहता है, टॉप और बॉटम चेंज होता है। ये राइट की ओर जा रहा है ना घुमाओ, तो ऊपर भी राइट की ओर ही जाएगा, लेकिन ये नीचे की ओर है तो इसमें ऊपर की ओर आ जाएगा। तो ये कट आपका ऐसे जाएगा, ये कट आपका यहां, सॉरी यहां से ऐसे जाएगा, ठीक है, यहां से ऐसे, और ये आपका ऐसा नजर आएगा लगभग, ठीक है। अब आप इसको ओपन करेंगे, देखो आपने ऐसे फोल्ड किया था ना, तो आप ओपन ऐसे करेंगे, तो आप जब इसको ओपन करेंगे तो ये इस प्रकार से ओपन होगा, और ये आपका सर्कल जो है ये लगभग एक तो ये कंप्लीट हो जाएगा अंदर वाला, ठीक है, और एक ये बाहर वाला कंप्लीट होगा। इस प्रकार की आकृति बनेगी। और ऐसा दिया गया किसमें, केवल ऑप्शन बी में। अब आप कहेंगे सर बी से तो ये मैच नहीं कर रहा, बिल्कुल मैच नहीं कर रहा, क्योंकि एक गलत सवाल है दोस्तों। जैसे आपको एक घुमाव कटिंग दे रखी है नंबर तीन आकृति में प्रश्न में, वो इस प्रकार से दे रखा है और उसको अगर हम ओपन करेंगे तो ये ऐसा ही नजर आएगा, लेकिन ऑप्शन में ऐसा कोई भी नहीं है तो ऑप्शन बी ही यहां पे टिक करना पड़ेगा। अगर ये सवाल गलत होगा तो आपको यहां पे पेनल्टी मिल जाएगी दोस्तों। इस सवाल का जो आंसर दी गई कटिंग के अनुसार ये होना चाहिए, ठीक है, लेकिन यहां पे कोई भी नहीं है तो ऑप्शन बी ही यहां पे नजर आ रहा है, तो ऑप्शन बी पे आपको टिक करना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। तो अगला सवाल यहां पे मैट्रिक्स का दे रखा है और मैट्रिक्स में आपको क्राउन निकालना है कि क्राउन है उसकी पोजीशन क्या है। तो इस सवाल की भी मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बताने वाला हूं, अप्रोच बताने वाला हूं, ठीक है, धैर्य के साथ देखते रहिए बस, ठीक है, क्योंकि यही छोटी छोटी अप्रोच आपको एग्जाम में कम टाइम में आप रीजनिंग को 25 क्वेश्चन को 10 मिनट में खत्म कर देंगे, ठीक है दोस्तों। देखिए क्या है, यहां पे टाइम इसलिए लगता है क्योंकि मैं आपको समझा रहा हूं। ऑप्शन ए, बी, सी और डी, चार ऑप्शन है भाई। अब ऑप्शन देखिए चालीस सत्तावन, ठीक है, छिहत्तर और दे रखा है पिचानवे छब्बीस, सॉरी छप्पन है। ऑप्शन बी में दे रखा है जीरो चार पिचपन पिचहत्तर बत्तीस बाईस। ऑप्शन सी में दे रखा है जीरो चार पिचपन, ठीक है, पिचपन छियासी पिचानवे इक्कीस। ऑप्शन डी में दे रखा है चालीस अठासी पिचहत्तर इकतीस और सत्तावन। अब मैं जो आपको बताना चाह रहा हूं कि क्यों लिखा है मैंने ये, इसलिए लिखा है कि जब भी आपका मैट्रिक्स का सवाल आएगा ना, आपको अप्रोच क्या लगाने पता है, पीछे से, पीछे से चेक कीजिए। और पीछे से वैसा नहीं पहले आप इसको पूरे को चेक कर रहे हैं फिर इसको चेक कर रहे हैं, नहीं, पहले आप एक लेटर को चेक कर लीजिए, एन को। एन जो है इन पोजीशंस पर होना चाहिए, एन या तो पांच छह पर होना चाहिए या दो दो पर, दो एक या पांच सात पे। अगर इनमें से बताई हुई किसी भी पोजीशन पर एन नहीं होगा तो वो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। बात आगे समझ में? तो पहले हम एन को देखें तो ऑप्शन ए के अनुसार पांच छह पर एन होना चाहिए, पांच छह पर एन है, दो दो पर एन होना चाहिए तो दो दो पर एन नहीं है, दो दो पर ओ है दोस्तों, तो ऑप्शन बी यहां पे क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया, ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। दो एक पर एन होना चाहिए, तो देखिए जरा दो रो यहां पे एन है बिल्कुल, पांच सात पर एन होना चाहिए तो पांच सात पर क्या एन है, पांच और सात पर पी है दोस्तों। तो देखिए हमने केवल एक लेटर चेक किया है चार ऑप्शनों में और हमने दो ऑप्शन को यहां पे निकाल दिया। मैं आपको समझा रहा हूं इसलिए बच्चों टाइम लग रहा है, नहीं तो ये पांच सेकंड का सवाल है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, पहले इसको पूरे आगे से चेक करेंगे, पूरा टाइम खपत करेंगे और यहां तक आएंगे, फिर दूसरा चेक करेंगे, ये गलत मिलेगा, फिर यहां पे चेक करेंगे। ऐसा नहीं करना है, पीछे से चेक कीजिए केवल एक लेटर। अब हमने दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए। अब आप देखिए डब्ल्यू को चेक करेंगे तो यहाँ भी नौ पांच है, यहाँ भी नौ पांच है, इसको चेक करने की आवश्यकता नहीं है। ओ को चेक कीजिए आप, ओ सात छह या आठ छह, तो ओ है सात छह, तो सात रो छह कॉलम पे आपको पता है ओ नहीं है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाता है, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये आपकी अप्रोच होनी चाहिए सवाल को सोल्व करने की कम से कम टाइम में, नहीं तो ये सवाल दिया ही इसलिए जाता है कि बच्चे का टाइम मतलब कंज्यूम करवाया जाए यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद है अप्रोच आपको पसंद आएगी। हमेशा पीछे से चेक कीजिए, पहले एक लेटर को चार ऑप्शन में देखिए, फिर दूसरे पाइए। ठीक है, ऑप्शंस को एलिमिनेट करते हुए। अगला सवाल देखिए दोस्तों, कह रहा है कि दी गई आकृति में कितने चतुर्भुज हैं। ठीक है दोस्तों, बन गई ना तिरछी। तो दोस्तों आपके सामने ये एक डायग्राम आपका बना हुआ है और उसमें चतुर्भुज पूछा है दोस्तों। चतुर्भुज, चतुर्भुज आयत भी चतुर्भुज है, वर्ग भी चतुर्भुज है, समलंब भी चतुर्भुज है। ठीक है, तो ये सारी यानी जिसकी चार भुजाएं हैं वो चतुर्भुज है दोस्तों। तो आप यहाँ पे क्लियरली देख पा रहे होंगे, एक तो चतुर्भुज ये है दोस्तों, एक ये अंदर वाला दो, एक ये तीन, एक ये चार, ठीक है, एक ये पांच और एक छह, और ये कंबाइंड रूप से ये। इनके अलावा कोई चतुर्भुज है क्या? क्या इनसे कोई चतुर्भुज बनेगा क्या? क्या ये कोई चतुर्भुज है क्या? नहीं है। तो कितने हैं यहाँ पे? सात चतुर्भुज है दोस्तों। ठीक है, बिल्कुल आसान सवाल है, लेकिन बच्चा यहाँ पे काउंट करेगा तो गलती करेगा। ऑप्शन भी देखिए क्या क्या दे रखे, सात आठ आठ नौ, तो बच्चा सात की बजाय आठ पे टिक करेगा, सोचेगा एक ज्यादा हो सकता है, वो सात तो काउंट कर लेगा, फिर अंत में सोचेगा एक आधा हो सकता है, गलत टिक करके आएगा। कॉन्फिडेंस के साथ आपको अटेम्प्ट करना है। ठीक है, अगला सवाल देखिए, कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर तेरह से सोलह में आपको विभाज्यता यानी क्लासिफिकेशन यहां पे करना है। तो ऑप्शन जो क्वेश्चन नंबर तेरह है उसमें देखें, ऑप्शन ए है ए ई, तो ए और ई दोनों ही वावल हैं। दूसरे में है आई ओ, ये भी वावल है। तीसरे में ओ यू, ये भी वावल है, लेकिन ऑप्शन डी में यू जेड दे रखा है, एक वावल है दूसरा कॉन्सोनेंट है, तो यही इस सवाल का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखें, Teacher, doctor, lawyer, student. Teacher का मतलब अध्यापक, डॉक्टर का मतलब डॉक्टर चिकित्सक होता है, लॉयर का मतलब वकील। तो भाई डॉक्टर, चिकित्सक, अध्यापक ये क्या है, प्रोफेशनल वर्क है।
बात आ गई समझ में? लेकिन स्टूडेंट है, ये प्रोफेशन नहीं है, तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन डी स्टूडेंट, ठीक है। इस सवाल का आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? स्टूडेंट। अच्छा, पंद्रह नंबर सवाल को देखें तो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा, देखिए ऑप्शन ए दे रखा है B E S K, B E H K, ठीक है। तो देखिए बी से ई हुआ, कितना है यहाँ पे, चलो ऑप्शन लिख लेते हैं पहले, J M P, option C है P M S V, option D है एस वी वाई बी। तो देखिए यहाँ पे दो से पांच हुआ प्लस तीन, पांच से आठ हुआ प्लस तीन, आठ से ग्यारह हुआ प्लस तीन है। यहां पे दस से तेरह प्लस तीन है, तेरह से सोलह ये भी प्लस तीन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहां सोलह से तेरह हुआ है, माइनस का तीन है। फिर तेरह से उन्नीस प्लस छह है, उन्नीस से इक्कीस प्लस में, उन्नीस से बाईस प्लस में तीन है। यहां पे उन्नीस से बाईस प्लस तीन, बाईस से पच्चीस प्लस तीन, पच्चीस से अट्ठाईस प्लस में तीन। तो हम यहाँ पे देख पा रहे हैं option A B D plus तीन प्लस तीन है, यहां पे आप अलग है माइनस तीन, तो यही आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। सोलह नंबर सवाल में देखें तो आपको क्वेश्चन दिख रहा है A Z J Q D V T G. तो आप सभी जानते हैं ए का विपरीत क्या होता है? जेड होता है। जे का विपरीत जयपुर क्वीन होता है, डी का विपरीत डी डब्ल्यू होता है दोस्तों, जबकि ऑप्शन डी में टी जी जीटी रोड एक दूसरे के विपरीत होते हैं, तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन सी। डी और डब्ल्यू एक दूसरे के विपरीत है, यहाँ पे वी दे रखा है, तो यही आपका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। ठीक है, लाइक कर दो वीडियो को, लाइक नहीं करते हो तुम लोग। अगला सवाल देखिए, कह रहा है कि पेंसिल, शीशा और स्याही, पेंसिल, शीशा और स्याही, इनके बीच में आपको संबंध बताना है। तो मैं हर बार आपको बताता हूं, आप दो दो को चेक कीजिए, क्या पेंसिल और शीशे में कोई संबंध है? नहीं है दोस्तों, कोई संबंध नहीं है। शीशा और स्याही में कोई संबंध है? कोई संबंध नहीं है। अच्छा, पेंसिल और स्याही, तो आप सभी जानते हैं कुछ पेंसिल ऐसी आती है जिनमें स्याही डाली जाती है। बात है कि समझ में? सारी की सारी पेंसिल वो स्याही वाली नहीं होती, लेकिन कुछ पेंसिल स्याही वाली होती है, तो यहां पे क्या आएगा? सम होगा। दो नो एक सम, तो आपका आंसर इस प्रकार से आएगा, एक सम है और दो नो, यानी यहां पे आएगा पेंसिल, यहां पे आएगा स्याही और यहां पे आ जाएगा आपका शीशा। ठीक है, तो इस प्रकार का ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला सवाल देखिए 18 नंबर, कह रहा है कि आकृति को पूरा कीजिए, तो कीजिए पूरा आकृति को, बताइए कौन सा आंसर आएगा फटाफट।
ठीक है, तो यहाँ पे अगर आकृति को हम ध्यान से देखें तो जो हमारा ये चौथा बॉक्स जो कंप्लीट करेगा इस आकृति को, इसमें क्या आएगा दोस्तों? सबसे पहले तो ये बॉक्स है, ये कंप्लीट होगा जो अधूरा है, यस और नो, यानी ऑप्शन ए, बी और डी आपका आंसर हो सकता है। इसके बाद यहाँ पे तीन लाइनें हैं जिसको टच कर रही, पहले लाइन इसको टच कर रही है, तो ऑप्शन ए और डी आपका आंसर हो सकता है। लेकिन ऑप्शन डी में तीनों ही लाइनें कॉर्नर से बढ़ा रखी हैं, तो ऑप्शन ए ही सवाल का क्या होगा, आंसर होगा, क्योंकि ये कॉर्नर से नहीं बढ़ रही, समानांतर आगे बढ़ रही है धीरे धीरे। ठीक है, तो ऑप्शन ए इस सवाल का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, कह रहा है कि पांच छह सात और यहां पे तेईस है, चार पांच छह और चौदह है, और आपसे पूछा है तीन चार पांच और यहां पे क्या आएगा। ठीक है, कुछ भी नहीं है, बिल्कुल दिखावा है इस सवाल में, कुछ भी दम नहीं है दोस्तों। अगर आपने रीजनिंग में मिसिंग नंबर को थोड़ा सा भी पढ़ रखा है ना, कभी कर लिया कभी भी जिंदगी में, तो आप इस सवाल को कभी भी गलत नहीं कर सकते। क्यों? कुछ है ही नहीं भाई। देखो पांच और छह का गुणा करेंगे कितना आएगा, तीस, और तीस में से सात घटाएंगे कितना आएगा दोस्तों, तेईस। पांच गुणा में चार करेंगे बीस आएगा, बीस में से छह घटाएंगे कितना आएगा, चौदह। तो आप बताइए चार में तीन और चार का मल्टीपल बारह, बारह में से पांच घटाएंगे कितना आएगा, सात। तो सवाल का आंसर कितना आ जाएगा, सेवन इस सवाल का आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। तो अगला सवाल देखिए क्या कह रहा है, मैथमेटिकल ऑपरेशन है। तो पहले हम यहां पे लिख लेते हैं जो क्वेश्चन दे रखा है, पंद्रह चार छह तीन, चार छह तीन। अब दे क्या रखा है, एल का अर्थ है गुणा, ठीक है, एन का अर्थ है प्लस में, ठीक है भाई, और ओ का अर्थ है भाग, ठीक है, यही है बस। तो आप जानते हैं सबसे पहले क्या होगा, भाग होगा, तो तीन से छह को भाग देंगे, दो आएगा, पंद्रह चौके साठ और दो कितना दोस्तों, बासठ इस सवाल का आंसर होगा, ऑप्शन डी। ठीक है, कुछ है कुछ भी नहीं है। अच्छा इक्कीस नंबर सवाल को देखिए, नौ हैश चार हैश एक को चार सौ उन्नीस लिखा है, तो जो हैश दे रखे इनका तो कोई रोल ही नहीं है। ठीक है, नौ सौ इकतालीस है, इसको केवल इतना लिखा है चार सौ उन्नीस। कैसे लिख दिया, पहले देखो एक दो तीन लिख लो इसको, तो यहां पे क्या है दो तीन एक ऐसे लिखा है बस इस क्रम में। यहां पे देखें नौ सौ सोलह है, इसको एक सौ उनहत्तर लिखा है, तो एक दो तीन दो तीन एक है कि नहीं, देखो दो तीन एक सेम क्रम है। ठीक है, तो आप देखिए पांच सौ इकतीस, तो एक दो तीन लिख लीजिए। अब दो तीन एक दो तीन तीन एक पांच, तीन सौ पंद्रह इस सवाल का क्या हो जाएगा आंसर, यानी कि ऑप्शन ए इस सवाल का क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। ये है सूस तो खाम का डराने के लिए दे रखे हैं, बच्चा डर जाए, कोई ना कोई ऐसा होगा जो इस सवाल को देखकर भी डरेगा कि पता नहीं ये कैसे लिख दिया, कोई गुणा है, कोई सुकेयर है, फलाना दिखड़ा, ऐसा कुछ नहीं है, दिखावा है।
अगला सवाल देखिए, कह रहा है कि शब्द कोश के अनुसार अरेंज कीजिए। फाइट है, फिफ्थ है, फिफ्टी, फ्रैंक और फेथ। पहला लेटर तो सभी में एफ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा देखिए, आई है, आर है और ए है। तो I R A में सबसे पहले क्या आता है दोस्तों? ए आता है, तो ए वाला ही वर्ड सबसे पहले आएगा, यानी सबसे पहले अरेंज होगा पांच नंबर। अब पांच की कहानी खत्म। अब एक दो तीन चार में देखें कौन आएगा दोस्तों, तो F I F I F I, I ही पहले आएगा, आर तो बाद में आएगा। अच्छा दोस्तों, एफ आई जी या एफ आई एफ, तो आप जानते हैं एफ आई एफ पहले आएगा, एफ के बाद ही तो जी आता है, एफ जी एच। तो एफ वाले देखिए, अब देखिए फिफ्टी और फिफ्थ में क्या अंतर है, टी तक दोनों में समान, एफ आई एफ टी दोनों में समान है, तीन और दो और तीन में, एक में एच और एक में वाई है, तो पहले एच वाला आएगा, यानी नंबर दो। पांच के बाद क्या आएगा दोस्तों, दो आएगा, पांच दो, और केवल ऐसा दे रखा है ऑप्शन सी में, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, आगे सोल्व करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है दोस्तों, अगला सवाल देखिए दोस्तों, ये थोड़ा सा टेढ़ा सवाल है भाई। देखिए दोस्तों यहां पे क्या है, आपको सवाल दिख रहा है, सोल्व करने की कोशिश कीजिए। मैं लिखता हूं यहां पे सात तीन तीन सौ छत्तीस, यहां पे है ग्यारह दो एक सौ दस, यहां पे है आठ तीन क्वेश्चन मार्क। ठीक है दोस्तों, जरा बताइए क्या आंसर हो सकता है इस सवाल का, फटाफट दिमाग लगाइए। अब देखिए दोस्तों, ये जो संख्या है मुझे नजर आ रही है 343 के करीब, यस और नो। तो 343 है क्या दोस्तों आखिरकार? सात का क्यूब, सात का क्यूब करेंगे तब 343 आएगा। और 343 में दोस्तों आप घटाते हैं सात, तब ये 336 बढ़ेगा। भाई 343 में सात घटाएंगे तभी तो 336 बढ़ेगा। तो यहां तो सात का क्यूब माइनस सात कर दिया तो ये तीन तो रोल ही खत्म हो गया इसका तो। अच्छा, यहां पे 11 का क्यूब करेंगे तो बहुत बड़ी संख्या चली जाएगी, यानी ये जो रोल हम लगा रहे हैं, जो ये पैटर्न हम लगा रहे हैं, तो यहां पे फेल हो जाता है। अच्छा दोस्तों, सात गुणा में तीन होता है इक्कीस, इक्कीस का स्क्वायर होता है चार सौ इकतालीस, और चार सौ इकतालीस और तीन सौ छत्तीस में बहुत बड़ा अंतर है, चार सौ इकतालीस से तीन सौ छत्तीस बढ़ ही नहीं सकता। अच्छा जी, तीन की पावर सात क्या तीन सौ छत्तीस होता है? हो भी सकता है मान लीजिए, तो क्या दो की पावर ग्यारह एक सौ दस ही होगा? नहीं होगा। यानी इस प्रकार के जो पैटर्न है नहीं लगेंगे। अच्छा, सात और तीन दस होते हैं, जोड़ वाला भी कोई पैटर्न नजर नहीं आ रहा है। ठीक है, सात में तीन गई चार, चार का क्यूब या ये भी नहीं है। ठीक है, तो फिर क्या पैटर्न है सर, आप बता दीजिए, आपके दिमाग में यही चल रहा होगा, मैं बता देता हूं। ये सवाल दोस्तों थोड़ा सा देखो, 95% जो सवाल है मिसिंग नंबर के, वो किसी ना किसी पैटर्न को फॉलो करते हैं।
सम हो सकता है, घटा हो सकता है, गुणा, मल्टीपल, स्क्वायर, क्यूब, स्क्वायर के साथ कुछ जोड़ दिया, क्यूब के साथ कुछ घटा दिया, इस प्रकार के पैटर्न आपको मिल जाएंगे, सवाल आपका सोल्व हो जाएगा। लेकिन कुछ ऐसे सवाल आते हैं जिसमें इस प्रकार का पैटर्न नहीं लगता। आप सात का स्क्वायर कीजिए, तीन का क्यूब कीजिए, तीन का चार कीजिए, तीन का पांच कीजिए, आप इस संख्या के पास पहुंच ही नहीं सकते, ठीक है, क्योंकि तीन की पावर जो पांच होती है वो दो सौ तैंतालीस होती है, ये तीन सौ छत्तीस है, ठीक है। तो यहां पे आपको क्या करना है, आपको ये चेक करना है कि जो तीन सौ छत्तीस है क्या ये सात से पूरा पूरा भाग जाता है? आप कहेंगे सर तीन सौ छत्तीस सात से पूरा पूरा भाग जाता है। देखिए सात चौक अट्ठाईस और सात तो आठ छप्पन, सात से पूरा पूरा भाग गया। क्या तीन से पूरा पूरा भाग जाता है? बिल्कुल, एक एक दो, भाई तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, यानी दोनों ही संख्याओं से पूरा पूरा भाग जाता है। यानी तीन सौ छत्तीस है, ये सात और तीन दोनों का ही मल्टीपल है, दोनों से ही पूरा पूरा भाग जाता है। बस इतना काम आप लगा लीजिए यहाँ पे। ये लॉजिक, कुछ भी लॉजिक ना लगे और संख्याएं बड़ी हैं इस प्रकार से, तो आपको बस भाजकता का नियम चेक कर लेना है। तीन सौ छत्तीस सात से भी भाग जा रहा है, तीन सौ छत्तीस तीन से भी भाग जा रहा है। एक सौ दस क्या ग्यारह से भाग जाएगा? बिल्कुल। क्या एक सौ दस दो से भाग जाएगा? बिल्कुल। अब आपके सामने चार ऑप्शन है और चार ऑप्शनों में से एक संख्या ऐसी है जो आठ से भी भाग जाएगी और वो तीन से भी भाग जाएगी। तो हम तीन का भाजकता का नियम चेक कर लेते हैं। और भाजकता का नियम क्या है? संख्या के अंकों का योग है वो तीन से भाग जाना चाहिए। तो चार सौ बहत्तर संख्या का अंकों, अंकों का योग है वो तेरह है, ऑप्शन आंसर नहीं हो सकता। पांच सौ चौदह हमारा आंसर नहीं हो सकता क्योंकि पांच और एक छह और चार दस होते हैं। ऑप्शन डी है आठ दो दस और सात सत्रह, यानी केवल ऑप्शन सी हमारा आंसर होगा। कितना दोस्तों? पांच सौ चार, क्योंकि पांच सौ चार आठ से भी भाग जाता है पूरा पूरा और ये तीन से भी भाग जाता है, तो इसलिए हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी पांच सौ चार। तो दोस्तों कई बार ऐसे भी सवाल आ जाते हैं, दिमाग है वो बिल्कुल खत्म हो जाता है, बंद हो जाता है यहाँ पे ऐसे सवालों को देख के। दो चार आप पैटर्न लगाएंगे उसके बाद ये सवाल सोल्व नहीं होगा और आपका दिमाग हो जाएगा बंद, ठीक है। तो ये जो सवाल इस प्रकार के आते हैं बीच बीच में, इनसे आपकी मैच्योरिटी बढ़ती है कि भविष्य में इस प्रकार का सवाल आ भी जाएगा तो आपकी अप्रोच क्या रहनी चाहिए, क्योंकि हमारा टारगेट इस सवाल को छोड़ने का नहीं है, हमारा टारगेट इस सवाल को सही करके आने का। बात आगे समझ में। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल यहाँ पे सीरीज दे रखी है, ग्यारह से बारह हुआ, बारह से सोलह, पच्चीस और ये इकतालीस। तो देखिए ग्यारह से बारह हुआ प्लस एक है, बारह से सोलह प्लस चार, सोलह से पच्चीस यहां पे नौ नजर आ रहा है, पच्चीस से इकतालीस प्लस में सोलह। कुछ नजर है दोस्तों, ये दो का स्क्वायर है, ये तीन का स्क्वायर है, ये चार का स्क्वायर, तो ये एक का स्क्वायर रहा होगा। आगे क्या जाएगा, पांच का स्क्वायर यानी पच्चीस, इकतालीस में से पच्चीस प्लस करेंगे तो आएगा ये छियासठ। तो सवाल का आंसर कितना आ जाएगा, सिक्सटी सिक्स इस सवाल का आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी। अगला सवाल है ये वेन डायग्राम का है, कह रहा है कि पिता, माता और परिवार। तो दोस्तों पिता और माता एक मेल है, फीमेल है, कोई संबंध नहीं है। माता है, जितनी भी माता है सारी की सारी परिवार का ही संबंध रखती है, यानी परिवार से ही संबंधित होती हैं। उसी प्रकार पिता भी किसमें आते हैं दोस्तों? परिवार में ही आते हैं। यानी माता और पिता दोनों अलग अलग हैं और ये दोनों ही किसमें आते हैं दोस्तों? परिवार में आते हैं। परिवार का ही एक हिस्सा है। तो ऑप्शन डी इस सवाल का क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये था हमारी ये प्रैक्टिस सेट। आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं और आपने कितना स्कोर किया कमेंट करके हमें बताइए कितना आप स्कोर यहाँ पे कर पा रहे हैं। ठीक है, तो मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, गुड बाय।